बिग बॉस के घर में टिकेट टू फिनाले हुआ है कौन जीता है टिकेट टू फिनाले का टास्क और कौन सीधे-सीधे फिनाले पहुचा है मैं हीना कुमावत फिल्म विंडो पर आपको बताऊंगी तो रुबीना रहूल दो कंटेस्टिन बचे थे और आखरी राउंड चल रहा था ऐसे में पूरा टास्क म्यूट पर था लेकिन हर कोई पारस छाबड़ा पर चड़ रहा था अब घर के अंदर कॉन्वरसेशन चल रही है जिसमें राखी कह रही है मेरा तो गुड़ गोबर हो चारवा दोर उनको सपोर्ट कर रहे थे तो ऐक बाद क्लियर है कि राहूल नहीं रुबीना जीती हैं टिकित टू फिनाले टास्क जीत कर सीधा सीधा फिर नाले पहुँच चुकी है और इससे पहले जो है कल निक्की डेवोलीना पहले डेवोलीना निकली फिर निक्की फिर राखी आज अली जो है बाहर निकल गए तो एक बाद तो तो तेह है कि अब रुबीना दिलेक के पास अगर एक पावर आती है कि वो किसी एक को बचाए तो उसने अपना commitment निक्की को दिया हुआ है क्योंकि निक्की और जान उसको support कर रहे थे तो वो निक्की तंबोली को बचा कर अपने साथ फिनाले में ले जाएंगी तो एक बाद तो तह है कि रुपीना दिले अब टिकेट टू फिनाले जीच चुकी है और पारस शाबडा जब कल घर के अंदर आए तब भी वो यही कह रहे थे कि रुपीना बहुत अच्छी गेम खेल रही है मेरी मम्मी आपकी फैन है आप बहुत अच्छा कर रही है तो वो पारस आते साथ जो है उनको कह भी रहे थे कि आप डिजर्विंग वेनर है तो एक बाद तो देह है कि अब राहूल रुबीना यही दो रह गए थे टिकेट टू फिनाले में और स्टार्स को अब रुबीना जो है वो जीत कर सीधे सीधे फिनाले में पहुँच चुकी है